एक बात सच बताएगे रहना देगी मेरी जिफ की बज़े से आपको मजबूर में यहां आना पड़ा ना आज कि मुझे कोई भी चीज मजबूर नहीं कर सकती है मैं तुम्हें मिलना चाहती थी इसलिए यहां है थैंक यू सो मच अब जब यहां आई ही गए हूं ऐसी कोई बात मत करना जिस सुनके में लासित चली जाओ क्या मतला शुक्र आदा तुम औरों का करना मेरा नहीं आपकी कंप लोग मैसे सही कहते हैं कि जो रॉयल फैमिली के लोग है ना उनमें सेंस ओफ यूमर खांदानी होता है वैसे काफी वक्त से मैं आपसे कुछ कहना चाह रही थी लेकिन हर वक्त भूल जाते हूं क्या मैंने सुना है कि रॉयल फैमिली के जो लोग होते हैं वो एक दूसरे को इज़त इसी तरह से बख्षते हैं इसलिए मैंने इस रिष्टे को कोई नाम नहीं दिया आपको कहीं बुरा तो नहीं लगता कि मैं आपको सिर्फ रंजना देवी कहके बुलाती है हर्गिस में बलके मुझे बहुत अच्छा लगता है वैसे तुम कैसे चानती हूं कि मैं र रॉयल फैमिली के बारे में बता रहा था है अच्छली ना उसके बाद तो मैं किसी प्रिंट से शादी करने के सपने देखने लगी और नतीजा देखिए अब तक कवारी बैठी हूं केशब अंकल कितने लगी थे लेकिन मैं बहुत अनलगी थे मैं उस शादी में हर्किस पुर जाइशी नहीं छोड़ी थे मैं समझी नहीं बुरा मत मनना लेकिन ताउन ने मुझे उस शादी में पसाया थे बुरा या अच्छा मानने की तो बात ही नहीं है, वो मेरे मामा जी जरूर थे, रिष्टे में थे, लेकिन अच्छी भी उनसे मिली ही नहीं, मुझे तो इतना भी नहीं पता के वो एक अच्छे इंसान थे के बुरे इंसान थे, बहुत बुरे आदमी थी, सिर्फ बुरे थी, इतने बुरे थे के अच्छा उन्हें गोली मार दी, क्या, उन्हें गोली मार दी, किसले बारी वो गोली?